तो भाई हमारे पास यहाँ दो inequalities हैं। पहली इनइक्वालिटी में दिखाया जा रहा है कि x जमा दो कम है या बराबर है दो एक्स के, जबकि इस इनइक्वालिटी में दिखाया जा रहा है कि तीन एक्स जमा चार ज़्यादा है पाँच एक्स से। और फिर हमारे पास यहाँ चार इकदार भी मौजूद हैं। तो भाई इस वीडियो में मैं असल में दिखाना चाह रही हूँ कि इन inequalities पे कौन-कौन सी कदर दुरुस्त बैठती है और कौन-कौन सी नहीं। अब इससे पहले कि मैं शुरू हो जाऊँ, क्यों ना आप एक दफ़ा इस वीडियो को रोक कर ये काम ज़रा खुद से करने की कोशिश करें। अच्छा चलें, इन सारी इकदार के लिए ना सही, लेकिन सिफ़र के लिए ही बता दें कि क्या ये इस इनइक्वालिटी को मुतमईन करेगा या इसको मुतमईन करेगा। वैसे ये भी हो सकता है कि ये दोनों पर ही ना ठीक बैठे या शायद दोनों ही inequalities को मुतमईन कर दे। तो आप इसको हल करें और मैं तब तक इंतज़ार करती हूँ। चलें बस बहुत हुआ, अब साथ मिलकर इस सवाल को हल करते हैं और शुरू करते हैं सिफ़र से। तो इनइक्वालिटी के मुताबिक अगर x की जगह हम सिफ़र डालें तो ये कुछ इस तरह की हो जाएगी कि सिफ़र जमा दो को कम या बराबर होना चाहिए दो ज़रब सिफ़र के। ये हिस्सा बराबर हो जाएगा दो के और ये बराबर हो जाएगा सिफ़र के और बीच में आ जाएगा इनइक्वालिटी का निशान। भाई आप बताएं कि क्या दो सिफ़र से कम है या उसके बराबर है? भाई जाहिर सी बात है कि दो सिफ़र से कम नहीं है बल्कि उससे ज़्यादा होता है और इसलिए सिफ़र इस इनइक्वालिटी को मुतमईन नहीं कर रहा। अच्छा अब इस इनइक्वालिटी के लिए देखते हैं कि क्या ये इस पे बैठ रहा है या नहीं। तो इधर तीन ज़रब सिफ़र जमा चार को इस इनइक्वालिटी के मुताबिक ज़्यादा होना चाहिए पाँच ज़रब सिफ़र के। ये बराबर होता है चार के और ये बराबर हो जाता है सिफ़र के, बीच में ये इनइक्वालिटी का निशान आ जाएगा। तो वही यहाँ चार वाकई सिफ़र से ज़्यादा है और इसलिए सिफ़र इस इनइक्वालिटी को बिल्कुल मुतमईन कर रहा है। चलें अब यही सारा काम एक के लिए भी कर लेते हैं। यहाँ देखते हैं कि एक जमा दो क्या कम या बराबर है दो ज़रब एक के। भाई ये बराबर होता है तीन के और ये बराबर हो जाता है दो के, और तीन तो दो से कम या उसके बराबर नहीं होता, तो एक भी इस इनइक्वालिटी को मुतमईन नहीं करेगा। अच्छा अब अगर एक को इस इनइक्वालिटी में डालें तो क्या ये इनइक्वालिटी मुतमईन होगी? तो भाई ये हो जाएगा तीन ज़रब एक जमा चार और ये आ गया इनइक्वालिटी का निशान और यहाँ आ जाएगा पाँच ज़रब एक। तीन ज़रब एक बराबर होते हैं तीन के और उसमें जब चार जमा करेंगे तो ये हिस्सा बराबर हो जाएगा सात के, जबकि यहाँ पाँच ज़रब एक बराबर हो जाएगा पाँच के। तो भाई इनइक्वालिटी के मुताबिक इस हिस्से को इस हिस्से से ज़्यादा होना चाहिए और सात बिल्कुल पाँच से ज़्यादा ही है, तो एक इस इनइक्वालिटी को मुतमईन कर रहा है।
अब आते हैं दो पर, देखते हैं कि क्या दो जमा दो कम है या बराबर है दो ज़रब दो के। तो हाँ भाई, ये भी चार के बराबर होता है और ये भी, इसलिए दो तो इस इनइक्वालिटी पे पूरा उतर रहा है। चलें अब इस इनइक्वालिटी के लिए दो को परख लेते हैं। यहाँ तीन ज़रब दो जमा चार को उसूलन ज़्यादा होना चाहिए या बराबर होना चाहिए पाँच ज़रब दो के, बल्कि ये गलती हो गई, यहाँ बराबरी का निशान नहीं है, इसको सिर्फ ज़्यादा होना चाहिए इस हिस्से से। तो यहाँ तीन ज़रब दो बराबर हो जाते हैं छः के और उसमें जब चार जमा करते हैं तो ये हिस्सा तो बराबर आ जाता है दस के, और यहाँ भी पाँच ज़रब दो दस के ही बराबर हो जाते हैं। अब उसूलन इस पूरी चीज़ का मतलब है कि दस ज़्यादा है दस से, और ये बिल्कुल ही फजूल बात है भाई, दस तो दस के बराबर होता है ना कि उससे ज़्यादा। और इसका मतलब ये हुआ कि दो इस इनइक्वालिटी पे पूरा नहीं उतर रहा। हाँ, लेकिन जैसे मैंने पहले गलती से लिख दिया था, यहाँ पे मैं अगर ये निशान लगा दूँ तो फिर तो दो इस इनइक्वालिटी को बिल्कुल मुतमईन कर रहा होता, लेकिन चूंकि फ़िलहाल हमारे पास ये निशान नहीं है बल्कि ये निशान है, इसलिए दो इस इनइक्वालिटी को मुतमईन नहीं करेगा। और भाई आखिरकार हम पाँच पे आ ही गए। देखते हैं कि ये इनइक्वालिटी को मुतमईन करता है या नहीं। भाई ये हो गया पाँच जमा दो, यहाँ आ गया इनइक्वालिटी का निशान और यहाँ आ गया हमारे पास दो ज़रब पाँच, ये बराबर होगा सात के और ये बराबर होगा दस के। और अब इस निशान की वजह से इनइक्वालिटी दिखा रही है कि सात कम है या बराबर है दस के, और ये बात तो बिल्कुल सही है क्योंकि सात वाकई दस से कम होता है, यानी ये कदर इस इनइक्वालिटी पे पूरा उतर रही है। अच्छा, यहाँ अगर हम पाँच डालेंगे x की जगह तो ये हिस्सा हो जाएगा तीन ज़रब पाँच जमा चार, और इनइक्वालिटी के मुताबिक इसको ज़्यादा होना चाहिए पाँच ज़रब पाँच से। यहाँ तीन ज़रब पाँच बराबर होते हैं पंद्रह के और इसमें चार जमा कर दिए जाएं तो ये हिस्सा बराबर हो जाएगा उन्नीस के, और ये हिस्सा बराबर आ जाता है पाँच ज़रब पाँच यानी पच्चीस के। तो भाई उन्नीस तो कहीं से भी पच्चीस से ज़्यादा नहीं होता, उससे कम ही होता है, इसलिए पाँच इस इनइक्वालिटी को तो मुतमईन नहीं कर रहा।